नमस्तार, मैं हुरंजीत कुमार और अगले एक घंटे आप और हम मिलकर घुमाने जा रहे हैं देश का मूड मीटर तो निकाल लीजिए अपना फोन और अन कर लीजिए अपना कैमरा क्योंकि इस शो में आपके वोट से तै होती है बहस की दिशा एक ऐसा शो है जिसमें देश के बड़े मुद्दे पर आप अपनी राय को बता सकते हैं और ठीक उसी वक्त उसी मुद्दे पर देश क्या सोच रहा है ये भी जान सकते हैं एक ऐसा शो है जिसमें वोटिंग और रिजल्ट दोनों लाई तो आज के मुद्दे पर आऊं उससे पहले ये जान लिजिए कि वोट करना कैसे है तो बहुत आसान सा तरीका है फोन निकालिए कैमरा ओन कीजिए और स्क्रीन पर जो आपको QR कोड दिख रहा है उस पर कैमरा फोकस करिए आपके सामने आपके स्क्रीन पर एक लिंक दिखाई देगा इस लिंक को जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने सवालों की लिस्टा जाए अपने हिसाब से जवाब चुनने के बाद उसे सब्मिट करना है और हां आखिर में अपनी डिटेल जरूर भरिएगा क्योंकि उसी के आधार पर हम हर रोज चुनते हैं चार लकी तो QR कोड स्क्रीन पर आ चुका है और आप वोटिंग करना शुरू कर दीजिये और हम आते हैं अब आज के मुद्देपर क्या आपको अंदाजा है कि राहूल गांधी ऐसा सोच समझ कर करते हैं या भूल चूप से हो जाता है ऐसा क्यों लगता है कि राहूल गांधी अक्सर ही अपने ही बयानों से self goal कर लेगे इस बार शक्ति से लड़ाई वाला बयान देकर राहूल फ़ड़ा पस्ते नज़रा रहे है राहूल ने कहा कि हिंदु धर्म में एक शक्ति होती और हम उस शक्ति से लड़ रहे हैं अब हिंदु धर्व में शक्ति का क्या मतलब है और क्या महत्तो है इसे बताने की जरूरत नहीं है। फिर क्या राहूल गांधी इस बात को नहीं समझते हैं। आप में से बहुत सारे लोग ये भी कह सकते हैं कि राहूल की बातों का गलत मतलब निकाल लिया जाता है। लेकिन एक बार भी पी-एम मोधी मौके से चूके नहीं। एक बार सुनिए पी-एम मोधी और राउल गांधी ने आज क्या क्या कहा उसके बाद कहानी को आगे बढ़ाते। हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है हम शक्ति से लड़ रहे हैं एक शक्ति से लड़ रहे हैं अब सवाल उठता है वो शक्ति क्या है जैसे किसने यहां का राजा की आत्मा इवी-एम में हैं सही है सही है राजा की आत्मा इवी-एम तो राहुल के बयान ही नहीं कई बार सवाल भी आम आदमी को एक सकी समझ से परे होते हैं जैसे राहुल ने फिर से इवी-एम का मुद्दा भी उठा दिया उसी इवी-एम से हिमाचल, तेलंगाना और करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बन समझ जाते हैं, क्या वाकई इस सवाल का कोई मतलब है, आप क्या सोचते हैं इन मुद्दों कर, आज देश की मूड मीटर में पता लगेगा, जब आप बड़ी संख्या में इसी से जुड़े सवालों पर वोट करेंगे और आज के सवाल आपके सामने हैं, इन सवालों का एक बयानों से सेल्फ गोल कर लेते हैं, और इसका ऑप्सन है, राहुल के बयान से कॉंग्रेस को नुखसान होता है, ऑप्सन A, ऑप्सन B, कॉंग्रेस के मुद्दों पर बोलते हैं राहुल, और देश के मुद्दों पर बोलते हैं राहुल, ऑप्सन B और ऑप्सन C, राहुल को सोच समझ कर बोलना चाहिए सवाल नमबर दो शक्ती पर निशाना साधकर राहुल क्या लडाई की शुरुवात में ही फस गए है option A है हाँ इससे मोदी को फाइदा होगा option B है नहीं मोदी की शक्ती राहुल मोदी की शक्ती की बात कर रहे थे और option C है भाव सही थे लेकिन शब्द गलब सवाल नमबर तीन EVM पर सवाल उठाकर राहुल क्या अपनी नाकामी छुपा रहे है और option है हाँ हार से पहले EVM का बहाना बना रहे है राहुल option B है नहीं EVM विश्वस निये है उस पर विश्वास किया जा सकता है और C है कि EVM कोई मुद्दा ही नहीं अब चौथा सवाल देख लेते हैं चौथा सवाल है कि राहुल की निया यात्रा से अखलेश केजरिवाल की दूरी क्या कहती option A है मजबूरी का है इंडी गठवंधन option B है चुनाव से पहले नतीजों का अंदाजा और option C है जरूरी काम की वज़ा से नहीं गए दोनों नेता और ये पांचवा और आखरी सवाल है कि चुनावी विगुल बजने के बाद मोदी कितने सीटों पर गीतते दिख रहे हैं option A है 300 से कम option B है 335 से ज्यादा option C है 370 प्लस और option D है 400 के पाद अब जरा एक बार मोदी और राहूल का ओवाला बयान सुन लेते हैं जिसको लेकर के आज पूरे दिन बखेड़ा होता रहा है जरा सुन ये हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है हम शक्ति से लड़ रहे हैं एक शक्ति से लड़ रहे हैं अब सवाल उठता है वो शक्ति क्या है जैसे किसने यहां कहा राजा की आत्मा EVM में है सही है सही है राजा की आत्मा EVM में है हिंदूस्तान की हर संस्ता में है ED में है CBI में है Income Tax Department में है और जिनोंने कल सिवाजी पार्क में इंडिय अलाइस ने अपना गोष्णा पत्र शक्ति को खतम करने के लिए किया है मैं इस चुनोति को स्विकार करता हूँ और मैं इन सक्ति स्वरूपा माताओं बहनों की रक्षा के लिए जान की बाजी लगा दूँगा जीवन खपा दूँगा क्या भारत की धर्ति पर कोई शक्ति के विनास्ति बात कर सकता है क्या क्या शक्ति के विनास्त हमें मंजूर है तो शक्ति विनाशक और शक्ति साधक के बीच की लडाई आपने देख ली और अब ये लडाई यही नहीं थमने वाली है जाहिर सी बात है कि चुनाव का समय है, इसलिए लडाई अभी आगे और बढ़ेगी, इसमें कोई दोमत नहीं है, ये लडाई किस तरफ जाएगी, राहुल को इसका कितना नुकसान होगा, बीजेपी को इसका कितना फाइदा होगा, ऐसे तमाम सवाल है, राहुल के बयानों से उठने वाले सवालों की एक लंबी फैरिस्त है, जिनको सीधे लेकर हम अब चलते हैं, अपने गेस्ट के पास, अपने महमान के पास, हमारे साथ आज चार महमान जुड़े हुए हैं, शिवम त्यागी हैं, प्रवक्ता बीजेपी के हैं, और सूरिया मैथिल, राजनितिक व प्राबलम क्या है, राहुल गांधी के साथ समस्या क्या है, राहुल भाशा के अस्तर पर चूक जाते हैं, भाशा उनका साथ नहीं दे पाती, राहुल मुद्धों की समझ नहीं रखते, या उनके सामने बीजेपी और या यूं कहें कि मोदीय शाह के रूप में एक ऐसा यह तीनों समस्या नहीं है क्योंकि भारतिय जंता पार्टी ने राहुल जी की इमेज खराब करने के लिए करोड़ों अर्बों रुपए खर्चे किये हैं और जित्ती भी कोशिश कर ले हमारे नेता हजारों किलोमेटर का सफर तै करके लोगों के मुद्दों पे संघर्ष कर हैं चाहे वो बेरोजगारी हो चाहे वो भुकमरी हो चाहे वो गरीबी हो किसी भी मुद्दे पे आवाज सिर्फ और सिर्फ हमारे नेता अदर्णियर राहुल गांदी जी ही उठाते हैं बेरोजगारी का इतना बड़ा मुद्दा है लेकिन अगर किसी भी भारतिय जंता पा बारत कर रहे हैं आप रोशनीलिया स्वाइल आप करें कि विकास करें लिए प्रधान मंतरी मोधी की कोई ऐसी रेली नहीं होती जिसमैं कि बारत की जंटाए नहीं बपर बाची चन्ता पार्टी का कोई अढमी विकास पर बात नहीं करना चाहता है मैं सवाल कर रह Negini मैं सवाल कर रहा हूँ राहूल गांधी को लेकर सवाल कर रहा हूँ कि राहूल गांधी ऐसा क्यूं है कि बार बार जब भी वो बयान देते हैं वो सिल्फ गोल करते नजर आ रहे हैं वो ऐसे मुद्ध ऐसी पीछ पे चले जा रहे हैं जहां पर कि शायद उनको बॉल फेकना न और लोगों को लगता है कि ऐसा नहीं बोलना चाहिए जो भी वज़ा हो अगर जनता की मुद्दों पे संगर्श करना हजारों किलो मेटर की यात्रा करना लोगों की तकलीफे सुनना उन्हें सॉल्व करना आपकी नजर में गोल-गोल घुमाना है तो यह आपकी नजर है नहीं अखलेश यादव दीखे नवहां तेजस्वी दीखे नवहां केजरिवाल दीखे तो ऐसा क्यों है कि इतने बड़े मौके पे आपकी एकता नजर नहीं आ रही है इतिहासिक चीज को देखने के लिए और आप लोग भी देखके दंग रह गए होंगे लेकिन इस बात की चर् नहीं आए उनकी परसनल चोईस है बहुत सारे जगहों पे हर इंसान फ्री नहीं होता है जाने के लिए वो अपने की परसनल काम में बिजी होंगे लेकिन आप यह नहीं गए इसका जवाब समझवादी पार्टी के नेता से भी ले लेंगे हम लेकिन 11,235 वोट आ चुके हैं लोग बहुत तेजी से वोट कर रहे हैं इसलिए यह जरूरी है कि एक बार उनकी राय का भी राय शुमारी जो हो रही है एक बार उसका रुजहान देखना चाहिए हमें कि राहूल गांधी क्या अक्सर अपने बहानों से सिलफ गोल कर लेते हैं यह वो सवाल है जिस का जवा 84.5, 84.5 या यू कहें कि 85 percent दी लोग मानते हैं कि राहूल अक्सर ऐसा बयान देते हैं जिससे कि उनको नुक्सान होता है उनकी पार्टी को नुक्सान होता है यानि कि self-goal करते हैं और राहूल को सोच समझ कर बोलना चाहिए करीब 14 percent दी लोग मानते हैं और राहुल देश्ट के मुद्दों पर बात करते हैं, जरूरी मुद्दों पर बात करते हैं, ऐसा मानने वालों की संख्या सिर्फ एक लेड़ फीस भी है, अब इसी से अंदाजा लगा लिजिए कि लोग क्या सोचते हैं, आप रोशनी जैसवाल आप अपनी राय रख सकती है प्रवक्ता के तौर पे, आप कॉंग्रेस के नेता के तौर पे, लेकिन लोग क्या सोचते हैं, वो साफ साफ दिखाई दे रहा है, ज्यादा तर लोग मानते हैं कि राहुल सेल्फ गोल कर लेते हैं अपने बयानों से, रोशनी उनकी बयानों को अगर तोल मोल कर गोल गोल गुमा के दिखाया जाएगा तो वो अविस सी बात है कि कुछ और ही समझेंगे लोग लेकिन हमारे देश के प्रदान मंतरी जब बोलते हैं बेटी बचाओ बेटी पटाओ यह slip of tongue होता है जब आप भाशण देते हैं तो आपसे गलतियां हो जाती है चोटी मोटी लेकिन आपको उसको बढ़ा चड़ा के करोड़ो अर्वोर में जब ख़ज़ा करते हैं बाकर जाते हैं कि रोशनी करें कि उनकी उनका slip of tongue को जो है आप उसको ऐसा मुद्दा बना देते हैं कि लोग लगता है कि देश में इससे बड़ा मुद्दा ही नहीं है कोई रंजी जी मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं slip of tongue कहते हैं कि आपने जैसे शुरुवात में ही कहा रमन सामर्थय Sampana कही गई है और इस देश में शक्ती की पूजा होती है शक्ती मतलब मादुरगह शक्ती मतलब माकालि शक्ती मतलब मासती वों उनको कुछलन Spit चाते हैं शकति मतलब हमारे देश में माताय बेहने सब उनको शकति का रूप माना गया है नवरातर में देखा नहीं कि से बच्छीयों के पैर जो हैं धुलते हैं इस देश के सभी लोग सुथितने फींदुधशन के मांनने वाले नहीं attracting इस देश में महिलाओं को माताओं को बहनों को शक्ति माना गया है और वो इस देश की आधी आबादी को अप्रॉक्सिमिटली सतर करोड महिलाओं को कुछलना चाहते हैं रहुलाओं इस देश में महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करते हैं आधर निये प्रधान मंत्री जिस देश में महिला सशक्ति करन की बात होती है वही पर एक देश में राहूल गांधी आते हैं और कहते हैं कि मैं शक्ति को कुचलना चाहता हूँ, हमारा मिशन शक्ति को कुचलना है, अगर आप शक्ति को कुचलना चाहते हैं, कुचली हम तो कहते हैं, आने वाली चार तारीख को इस देश में शक्ति की पूजा करने वाले और शक्ती के कुचलने वालों का result जो है आ जाएगा इस देश में जिस तरीके से राहूल गांदी लगातार ये इस तरह की भाशा का सनातन के खिलाफ बोलना, सनातन धर्म के खिलाफ बोलना, भगवान के खिलाफ बोलना, माताओं बहनों के खिलाफ बोलना, शक्ती के खिलाफ बोलना, मादुर्गा के खिलाफ बोलना, इस तरह की बाते जब करेंगे, तो माफ कीजे, ये बेरोजगारी पर बात रही है, आप इनको ये बीच में लगातार बोलने कि क्या, आप मुझे रजी जी नहीं प्लीज, आप इनको रोगेंगे, दस से किन और चाहिए, मुझे 10 से क बेरोजगारी की कहा विशाय उठाया, शक्ती को खतम करने में कहा बेरोजगारी का विशाय उठाया, बेरोजगारी पर बात करनी है, तो बेरोजगारी पर करिये न सीधा, ये इधर घुमा घुमा कर उल्टी सीधी बाते करना कि हम तो बेरोजगारी पर बात करना चाहते है प्रॉब्लम क्या है बीच में लगातार बोलेगा कोई आउचत्य नहीं है अपने नेसा की तरहा लगातार रैंट करना बंद कीजिए जब विशह पर बोलने के लिए कहा जाए तो विशह पर बोलने के लिए जाना बैतर है तो विशह बहुत साफ है कहा है कि मा चक्ती के लिए इस देश की बहन बेटियों के लिए अगर मुझे अपनी जान भी देनी पड़े तो मैं तयार हूँ राहूल गांदी स्विकार करें और आ गया है जिस तरीके का उनका ये भाशन रहा है मैं एक चीज़ मानता हूँ उस व्यक्ति के सामने आप चाहे कितने भी लोग कितने भी नेता कितनी भी भीड खड़ा कर दो वो जब भी बोलेंगे इस देश के खिलाफ धर्म के खिलाफ सनातन के खिलाफ और पूरे हिंदुस्तान के खिलाफ ही बोलें तो बिलकुल ये रोशनी ये इस बात का जवाब तो आपको देना ही चाहिए कि लगता है कि वो हिंदू विरोधी हैं, जिससे लगता है कि वो सनातन के विरोधी हैं, ऐसा क्यों लगता है, कभी वो राम की बात करते हैं, तो कहते हैं कि जैसरी राम करते रहो और भूखे मरो, भाई भूखे मरने का जैसरी राम से क्या रिस्ता है, लोगों की बेरोजगारी क मुद्धा विकास का वो करते हैं, मुद्धा वो कहते हैं कि वेरोजगारी जो हमारे देश में हैं। मुद्धा विकास का विकास का विकास का विकास का वेरोजगारी जो हमारे देश में हैं। नहीं समझते तो एक अलग सवाल है अगर वो मुद्दों की समझ नहीं रखते तो भी एक अलग सवाल है और अगर ये दोनों समझते हैं तो फिर इस तरह की गलतियां क्यों होती है अपना वर्जन बता दीजे हिंदू धर्म में शक्ती का कॉंसेप्ट है प्रवल्म है जैसे जैसे नेता वैसे प्रवक्ता अब जरा एक दूसरे सवाल का जवाब भी करुजहान देख लेते हैं कि लोग क्या कह रहे हैं इस सवाल के जवाब में कि शक्ति पर निशाना साध कर राहुल क्या लड़ाई की शुरुआत में ही रण की शुरुआत में ही फस गए हैं इस सवाल के जवाब में ज्यादातर लोग क्या कह रहे हैं सुनिए हाँ इससे मोधी को फाइदा होगा बिलकुल राहूल गांधी फस गये हैं ऐसा मानने वाले लोग 92 फीजदी लोग हैं ज्यादातर लोगे मानते हैं कि राहूल ने एक तरीके से इससे मोधी को एक एज दे द पीज़ी हैं, तो भाव सही थे लेकिन शब्द गलत थे, ऐसा मानने वाले लोग सिर्फ 5 फीज़्दी हैं, लेकिन 5 फीज़्दी से या 5 परसेंट लोगों से राहुल का काम कमसे कम इस चुनाउ में तो नहीं चलने वाला है, बाफ तो तय है, अब सवाले है कि अगर राहुल करते रहेंगे तो इस चुनाव का नतीजा क्या होगा इन सारे सवालों पर भी हम बात करेंगे और इस जो सवाल हमने किया है उस पर आप क्या सोचते हैं वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे लेकिन एक बार ज़रा दीपक रंजन के पास चलते हैं जो कि समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं दीपक रंजन इतना बड़ा मौका था पहले तो कहा गया कि अखलेश्यादों की तबियत नासाज है अच्छी तबियत नहीं इसलिए नहीं जा पाए फिर बाकाइदा स्टेट्मेंट आ गया कि वो चु आदेगा या पता ने क्या भी कह सकते थे आप लेकिन आप तो मौका चुप गए अखलेश्यादों पहुंचे ँगाए अथे हाँ तो ये साली चीज़ आप जो चीज़ है पहले मैं अगर अरे रंजीज जी अगर आपने कुछ गलत बोला तो क्या मैं आपको सही भी नहीं कर सकता हूं क्या मतलब है अरे तो हो सकता है कि तेजस्वी जी वाली बात सुन करके बहुत से दर्शक अभी कुट करके और निकल कर नहीं देख पाऊं तो उतो बाद लोंगे जैन में आ रहे कि रहा कि तुम्हें आपको यह क्लियर करना चाहिए बहुत अच्छा आप देखे रास ठीक है अब आने देखे विरोज में नहीं दर्शकरा आपने जो गड़त का उसको मैंने सही किया ठीक है बहुत अच्छा और देखे रंजी जी ऐसा है कि यह बिल्कुल सही है कि कल आदेने से अगले शादू जी का स्वास थोड़ा सा ठीक नहीं था और उन्होंने इसका उल्ले कि स समय हमार से पहले चरणकी जो है वो प्रक्रिया शुरू होने वाली है समय हमारे पास बहुत काम है और अभी बहुत से अब जो है प्रत्याशों का चैन कर रहा है उसी संदर में हो सकता कि शाय ट्रेविल करते हैं उनका स्वास तो भी आज उन्होंने मीटिंग भी बुला धायोंगे पे एक साथ जब एक जुढ़ता दिखाने का मॉका था तो आप उसको चुक ए आप वहाँ पहुंचे ही ने भई लडाई तो बाद की बात है पहले मेडान में ख़ड़े तो होंगे न ठीक से पहले ठीक से खड़े तो हो मेरे दिपक रंजन लडाई तो बार में लड़ेंगे आपको रहुल जी ने अरे मेरे आप मेरे आप यापी बोलो क्योंकि आपी को सवाल करना आपी को जवाब देना तो हम लोगो बठाते क्यों आप हम तो यह नहीं सवाई तो पूछ रहा हूँ आपको यह बात आपको अपनी पार्टी का जो आफिसियल वर्जन उससे वाकिफ है कि नीए दिपक रंजन आपकी पार्टी कह रही है ति अखले स्यादों इसलिए नहीं गए इसलिए नहीं गये क्योंकि चुनाओ के कारियों में बीजी थे आप कह रहे हैं कि तब्यत तो अभी 20 मार्च को पहले 20 मार्च को पहले चुनाओ की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी उसमें भी बहुत से प्रत्याशों के चैन नहीं हुआ है तो इस कारण से उन्होंने अपने हेल्थ इशू से और अभी जो है अपनी विस्ता कारण उन्हों नहीं कहा है अच्छा दोनो के तोर पे अभी भी आप आप लोग के समय पास समय है यह क्लियर कर दीजिए अब देखें बीच में इंटरप्ट मत करिएगा हां चीक हमें एक मिनट का हमें बिलकुल अनिंटरप्ट दीजेगा और अभी हमारे भारतियांता पार्टी के हमारे सेंस्वर प्रवक्ता भाई शिवं जी ने जो है अभी सक्ति का जो सरूप बताया देखिए हम लिया अनके बातों से तफाक रखते हैं चाहिए मीडिया के माद्य हम से जिस तरीके से पनी ताकत का बेजा इस्तेमाल कर रहा है उस ताकत से आपको लड़ना है आप यह बांते की नहीं मादते हैं कि शक्ति का पर्याव चीज़ाब दिए ना शक्ति को ख़िए ना शक्ति वाली बात हमने कॉंग्रेस के नेता से पू लिए उसको आपको रिसिप मिलती है और पांस साल के सरकार चुने जाते हैं तो आप वीवी पैट को कंपलसरी क्यों नहीं कर देते हैं साथ सेकंड के अंदर पर्ची आप देख भी ने पांद में पर्ची गिर जाती है मेरा यह कहने मतलब है कि आप वीवी पैट को हर पॉल अपने हाथ उसको बॉक्स में डाल दे मैं इस सवाल का नहीं तो आप मतलब आप यह मानते हैं न कि इवियम ओर और लेस ठीक है अगर उसके साथ बीवी पैट को अगर एड़ कर दिया जाए तो उसकी विश्व असनित्या और बढ़ जाएगी यही कह रहे हैं ना लेकिन सब्सक्राइब लोग की 2024 में सरकार बनेगी और निश्ची दूरूब से 2024 में सरकार बनेगी जिस तरीके से जितने भी डेवलप्ट कंट्रीज हैं आखिर वो इवियम से चुना क्यों नहीं कराते हैं आप एक्जामपल ले तो डेवलप्ट कंट्रीज का सरकार बनेगी क्या अभी दो दिन पहले सुप्रीम कोट ने सारी आचिकाओं पर पूर्ण विराम लगाते हुए एवियम के संबंद में जितने भी केसिस थे वो साब खारिच कर दिये अब समझ में नहीं आता हार सामने दिख रही है राइटिंग ऑन दे वॉल है तो एवियम में ये दिक्कत है एवियम मेरे जाओ ना सुप्रीम कोट दो दिन पहले इतना सुप्रीम कोट सुप्रीम कोट चीख चिला रहे थे इतनी तारीफे सुप्रीम कोट की कर रहे थे उसी सुप्रीम कोट ने कहा है और माना है कि एवियम में कोई परिशानी कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पर कोई भ उपर कितने लोग पहुंचे थे भाई, वहाँ पर अपने आपको थाबित करने के लिए एक भी नहीं, यह एक भी पार्टी नहीं, आज सुस्रीम कोट ने बोज़े, और यही सवाल, यही सवाल जो हमने आप दोनों से किया, इसी सवाल को हमने जंता से भी पूछा है, और लोगों की संख्या, आप जड़ा देखिए, दो फीजदी से भी कम है, दो फीजदी से भी कम लोग मानते हैं कि नहीं, विश्वस्निये नहीं है, मतलब फीजदी खराब चीज है, ऐसा मानने वाले लोग सिर्फ दो फीजदी भी नहीं है, और इविएम कोई मुद्दा ही न तून रहे हैं राहुल गांदी, और इसी के साथ जड़ा चौते सवाल का भी हम लोग रुजान देख लेते हैं, चौता सवाल हमने पूछा था, कि राहुल की न्या यात्रा से अखलेश और केजरिवाल की दूरी क्या कहती है, इसका जवाब में क्या कह रहे हैं, लोग, 74% क लोग की मजबूरी का है इंडी गठवंधन, इंडी गठवंधन असल में natural alliance नहीं है, और ये मजबूरी में बनाया गठवंधन है, इसलिए इस तरह की तस्वीरे आती है, कभी कोई नहीं जाता है, और चुनाव से पहले नतीजों का अंदाजा लग गया है, इसलिए भी लोग करीव साड़े 20 फिस्दी हैं, और जरूरी काम की वज़ा से नहीं गये होंगे, जैसा कि अखलेश यादो या उनकी पार्टी कह रही है, ऐसा मानने वाले लोग सिर्फ 2 फिस्दी हैं, जो मानते हैं कि जरूरी काम की वज़ा से उस कारिकरम में नहीं जा पाए कोई ऐसा बयान दे देते हैं, जिससे कि ऐसा लगता है कि उसनातन बिरोधी है, या हिंदू धर्म के परती उनकी आस्था में कोई कमी है, कभी राम का मामला है, कभी शक्ती का मामला है, तो आखिर ऐसा क्यों है कि राहुल गांधी, मतलब ये बार बार ये जन्मानस को समझन तक यह बंदे मात्रम और मुझे वो चार लाइने याद आती हैं कि इनके पैरों के नीचे जमीन नहीं और कमाल यह है कि इनको फिर भी यकीन नहीं लगातार कॉंग्रेस गरसातल में चलती चली जा रही है लेकिन बार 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 वही गलतियां राहुल गांदी जी कर रहे के साथ साल तक इस देश के अंदर हिंदू को दोयम दर्जे का नागरिक बना के रखा गया इस देश के संसादनों पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है यह कहने वाली पार्टी कॉंग्रेस थी इफ्तारी और दरगाहों की राजनीती और मैं यह कहूँ हज की सबसीड़ी की राजनीती कौन करता था कॉंग्रेस जी नहीं तो की है 2014 के बाद से जब सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास इस नारे के साथ माननीय प्रधान मंत्री जी ने देश के सभी वर्ग और सभी धर्मों को साथ लेके चलना शुरू किया उसके बाद लगाता संब्छलाब का विए मैं यह कहँए और सामिघैश्वास सब्सक्राइब करते हैं या क्रिषडानिटी पर श्लिप आफंट टंग करते हैं उन्हों ने आज तक क्यों नहीं ट्रिपल तलाब के उपर श्लिप आफंट किया है ना उन्होंने हलाला पे स्लिप आप तंग किया है आखिर क्या करण है कि वो केवल और केवल सनातन को डेंगी, मलेरिया और एचाइविक जैसा अब शब्द कहने वाले मित्रों के साथ गटबंदन बनाके राजनिती में आगे बढ़ना चाहते होते हैं क्या करण है जब उन्होंने पहली बार यात्रा शुरू कीती तो उन्होंने ऐसे पादरी के साथ में अपनी यात्रा की शुरूआत कीती जो कहता था कि मैं भारत माता के जमीन पर प्यार नहीं रखता क्योंकि मेरे प्यार गंदे हो जाते हैं क्या कारण है कि ऐसे ऐसे नेता इनकी उस यात्रा में थे जिन्हों ने गव माता को जलाया है इस प्रकार की इतने भी इंसिडेंट हैं ये समझ में आता है कि लगातार बहुत सारे आरो पेक साथ हो गए जिसका जवाब देना चाहिए रोश्णी जैसवाल को रोश्णी जैसवाल और हो सकते तो EVM वाले सवाल का भी जवाब दे दीजिए गवाल लगया आथ हो कि EVM के बारे में आपकी पारटी की राय जो जिस EVM के बदौलत आपकी तीन तीन चारचा राज्यों में सरकार बहु हुई है और वो आप कहरे हैं कि ये VIIM नाकाम है तो आप ये भी कहिए कि फिर जो आपके तीन राजियों में सरकार बनी हैания है वोगी है क्योंकि वो भी उसी VIIM के जर्ये बनी है देखे हुआ हर इंसान इसलिए बोल रहा है क्योंकि किस तरह से EVIM में धानली होती है और कुछ वोटों के पर चुनाव में डक्षणी विधान सभा चुनाव सीड्स से मात्र कुछ हजार के फरक से सपा के जो नेता है वो आगे चल रहे थे ठीक है और उसके बाद जब वो जीतने के कगार पर आये तो डीम और कमिशनर ने किस तरह से वोटों को हेर फेर करके भारती जन्ता पार्टी के विधायक को जिता कर आपने इसकी शिकायत की आप ऐसा क्या चुनाव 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 एक मिनट क्या गोटों की गिंती के दवरांग लोग आगे पीछे तो होते रहते हैं ना उसमें लोग रोश्णी जैस वाले कोई पहली बार ऐस आप पहली बार ऐसा हुआ था कि अगर ऐसा है तो आपने आपने कहां किस इलेक्शन कमिशन को आपने रिपोर्ट किया कहां आपने शिकायत कि उसका क्या नतीजा निकला किस कोट में गए इसकोट में गए ऐसा कह देना यह सब जो ना बहुत वेग बाते हैं आप पहुत था कितनी बार आप यह को फटकार लगाई है सुप्रीम कोट ने इलेक्टोर्ट को इतना वड़ा बाद रहे हैं आप पे डेश के इतना वड़ा प्रोग्राइब है पूरा देश इस समय नहीं देख रहा हैं कि इस प्रकार से कॉंग्रेश की लेता फर्जी बाते पहला रही हैं यह रिंदन कर रही है मैं इंसे पूछता हूं चैनेज देता हूं कि जो इन्हों लेकिन जूट बोलने से भी बात नहीं बनेती नहीं नहीं बनेगी जूट बोलने से भी बहत नहीं बने गाल ठीम है कि रूप नहीं करने से हाफ भी बात बंहें यह बनी प्तड़ जिहां पने आपको लिया तो हमत लग descriptive story तो यहां तो आरोप मत लगा और नहीं तो प्रदेश में आपने इंडिया में बैंड होना चाहिए हमारे तो यहीं आप सुप्रीम कोट से बड़े है क्या सुप्रीम कोट ने जब एविए ने रिक्ति उनको ठारिच कर दिया तो आपके सदिकान से इस प्रकार की बात करना है जब बताईए तो थोड़ा उचा उचा बोल रहे हैं रोशनी और कोई बात नहीं है रोशनी आपको इस बात का जवाब देना चाहिए आपको इस बात का जवाब देना चाहिए कि आपने जो EVM के बारे में कहा क्या सुप्रीम कोट ने कब कहा कि ये EVM खराब है और EVM विश्वसनी चीज नहीं रंजीत कुमार जी आपने बोला है कि इन्होंने तेज आवाज में जिस तरीके से बात किये हो सही नहीं है आपकी बात समझ रहे हैं लेकि इनको कहिए कि आप अपने घर से पहले तमीज से सीख आए इसका अधार क्या है बताई कि आप ऐसे घुमराह महीं कर सकते हैं लोगो इतने पूरे पैनल में बताईए आप ने कहा कि EVM में धांदली हुई DM और SP ने आकर वहाँ पर फेर बदल कर दिया जासाजी कर दी आपके पास क्योंदार इन आरों को शीवम शीवम तयागी कुछ कहना चा रहे हैं शीवम आप आप भी अपनी बात रखिए मैं एक ही चीज कहना चाहता हूं कि एक कारण कार्ड मैं नहीं के बीच में नहीं बोलना है अब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि बीच में नहीं को बनकर आ落ए को है आप नरसरी तक पढ़े है आप इनको प्लीज रोकिए जरा ये क्या है और दूसरा ये सूरिया मैथिल की आवाज इनको तेज इतनी बुरी लग गई एक महिला को इस देश में शक्ती कहा जाता है इन ही का नेता इन ही को बैट कर जो है कहता है कि मैं शक्ती को कुचलना चाहता हो जाने कि वो सीधा है उनके जो करता है महीला उनको कुचलने की बात कर रहें वो पुरा नहीं लगा नाहीं ये सप्रांटिक ये सोचल मीडिया नहीं है मैं इस बहस से थोड़ा सा समय निकाल के पाच्वे सवाल का रुजान देख लेते हैं पाच्वा सवाल जो हमने पूछा था जैसा कि हमने आपको बताया कि हमारा पाच्वा सवाल था कि चुनावी बीगुल बजने के बाद अब मोदी कितनी सीटों पर जीतते दिखाई दे रहे हैं और इस शक्ति वाले कांड के बाद क्या बीजेपी की स्थिती दिख रही है इसके बारे में लोग क्या सोचते हैं जड़ा देखिए जड़ा लोगों कि संख्या 49 पीजदी है करीब और 400 के पार करیب 50 पीजदी लोग मानते हैं कि 400 से ज़्यादा सीटे जीतेंगी बीजेP ये है आम लोगों की राय जो हमारा चैनल देख रहे हैं है जो हमारे दर्शक उसमें से लोगों की राये है वो कह रहे हैं कि 400 के पार बीजेपी जाएगी और ये जो सवाल बार बार उखता है कि बीजेपी अपने लिए जितना परचार कर रही है वो तो कर ही रही है जितनी अफिर से आपको दिखाएंगे कि इसमें जो आखरी वोटिंग हुई है उसके नतीजे क्या कहते हैं लोग इन सवालों के जवाब में क्या कह रहे हैं। एक बार फिर से दीपक रंजन के पास चलते हैं दीपक रंजन वाला सवाल जो है वह धूरा रह गया था आपने बीवी पैट की बात कहके खतम कर दी थी अब दूसरा सवाल ये है कि राहुल गांधी जिस तरह के मुद्दे अपने पूरे इस यात्रा न्या यात्रा के दौरान उठाते रहे क्या उसमें नहीं उससे आप इतिफाक रखते हैं कि जब राहुल गांधी कहत में OBC वाला सवाल उठा करके क्या राहुल गांधी मतलब एक तरीके से कमजोर मुद्दे पर कमजोर पिछ पर नहीं खेलते दिखते आपको रंजी जी I want to make one request मैं एक request आप से करना चाहतों मेरे request पर एक सवाल उसमें add कर दीजिए कि क्या वीवी पैड मशीन जो है पूरे हिंदूस्तान में सारे बूत पर सारे पॉलिंग स्टेशन पर कंपलसरी होना चाहिए नहीं होना चाहिए ठीक है मैं अगला पोल जो लूँग अगला पोल जो लूँगा उसमें जरूर एड करूँगा उन्होंने सदन में कैसी बासा के इस्तिमाल किया था हम ने उनको निकाल कर के पार्टी से बाहर कर दिया अधर फिंठा पर्टी काम घर तो पहले कारवाई कर रहें आपको इतनी बड़ी आफ विशव गुरू कहते अपने आपको इतनी बड़ी पार्टी कहते हैं Believe से क्या मुझबूरी होगी कि उम्परका राजबर जी के घटकर करना चाहते हैं पार्टी को विश्व गुरू नहीं बनाना चाहते हैं कुछ भी बोलते रहते हैं दूसरा एक और चीज़ जहां तक इनोंने तमाम बयानों की बात कहीं केना चाहता हूं कि जो भी नेता इस तरह की बाते करता है मुझे बिलकुल इतिफाक नहीं रखते हैं बिलकुल गलत लेकिन और जब इस तरह की भाशा का इस्तेमार राहूल गांदी बैट कर कर रहे हैं आपकी जबान से एक शांभ नहीं कहा रहा तो हम अभी अपने स्क्रीन पर नतीजे दिखा रहे हैं पांचो सवाल हमें आप से पूठे थे उन तारे सवालों के जवाब में आप क्या कहा है उन्हें से ज sûक्रवार को बड़ी ख़बर को शोव एक बड़ी ख़बर आने की वज़ात से हम लखी वोटर का नाम नहीं अनौस कर पाये थे उनका नाम भी हम आज बताएंगे तो सबसे पहले आज के लकी वोटर कौन-कौन है जरा उनका नाम एक बार दिखा देते हैं तो आज के लकी वोटर हैं हिरदेश हैं उत्तर प्रदेश से और योगिता वर्मा हैं दिल्ली से उनके मॉबाईल का आखरी चार दिजिट हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और उसी तरीके से अगले दो लकी वोटर हैं देव शंकर शर्मा वो बिहार से हैं रक्षा बेन पटेल गुजरात की हैं और इनके भी मोबाइल का आखरी चार डिजिट आप देख सकते हैं स्क्रीन पे तो ये हैं आज के लकी वोटर लेकिन जैसा कि हमने बताया कि शुक्रवार को भी हम एक बड़ी खवर की वज़ा से आखिर में लकी वोटर का नाम एनाउंस नहीं कर पाए थे तो जो उस तारीक के लकी वोटर थे शुक्रवार के अज्रा उनका नाम दिखाईए साहाब सिंग्तोमर हैं उत्तर प्रदेश के और रंजना शिंदे हैं महरास्ट की 2796 इनके मोबाइल का आक्री चार डिजिट है और बाकी दो और नाम हैं ये शोदा बनाए रखिए क्योंकि आपके वोटिंग के जरिये आपकी राय के जरिये इस पूरे बहस को एक दिशा मिलती है और हम चाहते हैं कि इस सिलसिले को आप इसी तरीके से बनाए रखिए आज के मूड मीटर में इतना ही